हेलो साथियों, स्वागत करते हैं आपका अपने YouTube channel maths Masti official पर। चलिए आज की क्लास धमाकेदार होगी और संडे कुछ स्पेशल है आप लोगों के लिए। तो चलिए, और सभी भाइयों को, सभी साथियों को, सभी बहनों को गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल। ठीक है, तो चलिए सबसे पहला क्वेश्चन लगाते हैं स्क्रीन पे, और उसके पहले हम एक क्वेट से शुरुआत करते हैं। तो चलिए, ना ही मैं हारूंगा, ठीक है, ना ही मैं हारूंगा और ना ही अपने हौसले को टूटने दूंगा, ना ही हारूंगा और ना ही अपने हौसले को टूटने दूंगा। जो बुने हैं ख्वाब, क्या बेटा, जो बुने हैं हमने ख्वाब, मैं वक्त को लुटने न दूंगा। होगी मेरी एक जगह उन चमकते सितारों में, जो शुरू किया है सफर तो उसे अधूरा ना टूटने दूंगा, अधूरा ना छूटने दूंगा, अधूरा ना छूटने दूंगा। चलिए साथियों, इसी के जोश और अंदाज से क्लास को शुरू करते हैं और सबसे पहला क्वेश्चन लगाते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है स्क्रीन पे, 11 अक्टूबर को विश्व विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? 11 अक्टूबर को विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो इसका जो राइट आंसर होगा अंतरराष्ट्रीय बालिका दिवस। क्या बेटा, अंतरराष्ट्रीय बालिका दिवस 11 अक्टूबर को मनाया जाता है। ठीक है, मनाया जाता है। इस दिवस को मनाने का उद्देश्य बेटा बालिकाओं के सामने आने वाली चुनौतियों और उनके अधिकारों के संरक्षण के बारे में जागरूक करना होता है। इस दिवस की शुरुआत सबसे पहले यूनाइटेड नेशन ने वर्ष 2012 वर्ष 2012 में बेटा किया था। कब किया था? वर्ष 2012 में। ठीक है, वर्ष 2012 बहुत ही इंपॉर्टेंट तिथि है क्योंकि कई बार पूछा जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन बात करते हैं, एनटीपीसी ने पीएलएफ ग्यारह ग्यारह हजार इकसठ मिलियन यूनिट विद्युत उत्पादन कर देश का कौन सा स्थान हासिल किया है? देश में कौन सा स्थान हासिल किया है? चलिए इसका जो राइट आंसर होगा बेटा, पहला स्थान हासिल किया है। किसने पहला स्थान हासिल किया है? इंटरनेशनल सॉरी एनटीपीसी ने देश में पहला स्थान हासिल किया है, नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन। ठीक है, national power sorry national thermal power corporation ने देश में पहला स्थान हासिल किया है। ठीक है, छियानवे पॉइंट सतहत्तर, कितना बेटा? छियानवे पॉइंट सतहत्तर, छियानवे पॉइंट सतहत्तर हाल ही में पीएलएफ यानी प्लांट लोड फैक्टर पर ग्यारह हजार इकसठ मिलियन यूनिट विद्युत उत्पादन कर देश में पहला स्थान, पहला स्थान हासिल किया है। जबकि सैंतीस वर्ष पुराना यह सैंतीस वर्ष पुराना यह संयंत्र पिछले वर्ष के अर्धवार्षिक में दसवें स्थान पर था, दसवें स्थान पर था। ठीक है, इसके पहले की बात करें तो इसके पहले बेटा दसवें स्थान पर था। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है स्क्रीन पे, हाल ही में किसने, हाल ही में किसने ईपीएफओ का मुख्यालय, ई ईपीएफओ का मुख्यालय के छूट प्रतिष्ठानों के लिए हस्तांतरित की सुविधा की शुरुआत की है? हस्तांतरित सुविधा की शुरुआत की है। ठीक है, जो इसका जो राइट आंसर होगा बेटा क्या होगा, क्या होगा? श्री अपूर्वा चंद, श्री अपूर्वा चंद ने एफ ई एफ ओ मुख्यालय के छूट प्रतिष्ठानों के लिए एक शुरुआत किया है। और इस शुरुआत में श्रम एवं रोजगार, क्या होगा बेटा? श्रम एवं रोजगार सचिव जो श्री अपूर्वा चंद जी हैं, हाल ही में ईएफओ मुख्यालय के छूट प्राप्त थोक हस्तांतरण की सुविधा की शुरुआत की है। इस छूट पर, इस छूट पर प्रतिष्ठानों के लिए निधि हस्तांतरण के गति बढ़ाकर कारोबारी सुगम और सरल होगी। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है स्क्रीन पे, चलिए अगला क्वेश्चन स्क्रीन पे है, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग ने छात्रों के लिए एसटीईएम करियर अवसर तैयार करने के उद्देश्य से किसके साथ साझेदारी की है? किसके साथ साझेदारी की है? चलिए किसके साथ साझेदारी की है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा टू पर जाएंगे हम लोग, आईबीएम, आईबीएम, आईबीएम यानी कि विज्ञान प्रौद्योगिकी विभाग डीएसटी ने हाल ही में विज्ञान प्रौद्योगिकी इंजीनियरिंग गणित एसटीएम में छात्रों की रुचि बढ़ाने के लिए उनके करियर के लिए अवसर तैयार करने से उद्देश्य ने आईबीपीएम, आईबीपीएम आईबीपीएम के साथ साझेदारी किया है। भारत में देश के युवाओं को सीखने और वैज्ञानिक सोच को विकसित करने का उद्देश्य शिक्षण मंच तैयार किया है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है स्क्रीन पे, आईपी आईपीएफटी ने बीज वाले मसाले की फसलों में कीट नियंत्रण के लिए क्या विकसित किया है? क्या विकसित किया है? चलिए क्या विकसित किया है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बेटा, जैव कीटनाशक। क्या? जैव कीटनाशक तैयार किया है। ठीक है, चलिए अजमेर के राष्ट्रीय बीजीय मसाला अनुसंधान केंद्र के साथ मिलकर बीज मसाले की फसलों में कीट नियंत्रण के लिए जैव कीटनाशक को विकसित किया गया है। यह जैव कीटनाशक फसलों से विभिन्न कीटों को नियंत्रित करने के लिए मददगार होगा। ठीक है, क्या होगा? मददगार होगा। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है स्क्रीन पे, किस देश ने क्या किस देश ने हाल ही में पहली anti radium missile Rudram one का सफल परीक्षण किया है? रुद्रम वन का सफल परीक्षण किया है। किसने किया है बेटा? भारत देश ने। किसने किया है? भारत देश ने anti radium missile Rudram one का सफल परीक्षण किया है। ठीक है, कौन किया है? भारत ने, जो कि डीआरडीओ। कौन विकसित करता है इसे बच्चा? डीआरडीओ विकसित करता है। ठीक है, कौन विकसित विकसित करता है? डीआरडीओ द्वारा विकसित की गई है और देश की पहली made in India anti radium missile है। कौन है? देश की पहली है। अगर पहली है तो जरूर यहां से क्वेश्चन बनेगा। ठीक है, देश की पहली made India anti radium missile है। इस मिसाइल की रुद्रम की स्पीड, स्पीड की बात करें तो मैक दो, मैक दो या ध्वनि की गति से दुगुनी है। ठीक है, मैक दो या ध्वनि की गति से दोगुनी है। इस मिसाइल का सफल परीक्षण बालासोर में आईटीआईआर, आईटीआईआर से किया गया। कहां से किया गया? बालासोर में आईटीआईआर से किया गया है। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है, किसने हाल ही में, किसने हाल ही में कोयला क्षेत्र में अनुसंधान के लिए वेबसाइट लॉन्च किया है? वेबसाइट लॉन्च की है।
किसने वेबसाइट लॉन्च की है? तो दोस्तों यहाँ पे देखिए कोयला से संबंधित है तो यहाँ पर भी हो जाएगा कोयला मंत्रालय ने एक वेबसाइट लॉन्च की है। कोयला मंत्रालय के सचिव कौन है? श्री अनिल जैन ने कहा है कि मंत्रालय ने कोयला क्षेत्र में ज्ञान और शोध कार्य के प्रसार एवं प्रोत्साहन के लिए वेबसाइट लॉन्च की है। इस वेबसाइट को CMPDI की मदद से विकसित किया गया है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है साथियों स्क्रीन पर, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने, क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में 11 अक्टूबर को किस योजना के तहत संपत्ति कार्ड वितरित करने की शुरुआत करने की घोषणा की है? घोषणा की है। चलिए इसका जो राइट आंसर बेटा हो जाएगा स्वामित्व योजना। स्वामित्व योजना, स्वामित्व योजना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 11 अक्टूबर, कितना बच्चा, 11 अक्टूबर को स्वामित्व योजना के अंतर्गत संपत्ति कार्ड वितरित करने की शुरुआत करने की घोषणा की है। इस स्वामित्व योजना के अंतर्गत देश के लगभग 1 लाख भू संपत्ति मालिक, क्या होगा बेटा, भू संपत्ति मालिक अपने मोबाइल पर, अपने फोन पर एसएमएस के द्वारा प्राप्त होने वाले लिंक से संपत्ति कार्ड डाउनलोड कर सकेंगे। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है स्क्रीन पे, भारत का कौन सा राज्य, क्या बेटा, भारत का कौन सा राज्य हाल ही में हर घर ग्रामीण घर में नल कनेक्शन उपलब्ध कराने वाला देश का पहला हर घर जल बन गया है? हर झ-, हर घर जल राज्य बन गया है। चलिए जो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बेटा गोवा देश, ठीक है, गोवा राज्य, सॉरी गोवा राज्य, ठीक है, भारत का गोवा राज्य हाल ही में हर घर ग्रामीण घर में नल कनेक्शन उपलब्ध कराने वाला देश का पहला हर घर जल राज्य बन गया है। गोवा ने सफलतापूर्वक 2.30 बेटा 2.30, 2.30 लाख ग्रामीण परिवारों को कवर राज्य के ग्रामीण क्षेत्रों में एक सौ दस, सॉरी, सौ प्रतिशत, ठीक है, सौ प्रतिशत चालू घरेलू नल कनेक्शन उपलब्ध कराया है। ठीक है, अभी तक 100% यानी 2.30 लाख ग्रामीण को कवर राज्य के ग्रामीण क्षेत्रों को 100% चालू घरेलू कनेक्शन उपलब्ध करा दिया गया है। और किस राज्य में बेटा?
गोवा राज्य ने इसे शुरू किया है। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है स्क्रीन पे और लास्ट क्वेश्चन है बेटा, हाल ही में किसने गश्ती जहाजों की आपूर्ति में देरी होने की वजह से आर एन ई को 2500 करोड़ रुपए का 2500 करोड़ रुपए का दिया गया ठेका रद्द कर दिया है? जो 2500 करोड़ रुपए का ठेका दिया गया था किसको? आर एन ई एल को, वो रद्द कर दिया गया है। किस मंत्रालय ने इसे रद्द किया है बेटा? तो रक्षा मंत्रालय ने इसे रद्द किया है। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा रक्षा मंत्रालय। और रक्षा मंत्रालय, हाल ही में रक्षा मंत्रालय ने गश्ती जहाजों की आपूर्ति में देरी होने की वजह से, क्या बेटा, देरी होने की वजह से Reliance ने, naval, Reliance naval and engineering limited, ठीक है, इसका जो फुल फॉर्म होगा बेटा Reliance naval and engineering limited R N E L को 2500 करोड़ रुपए का दिया गया ठेका रद्द कर दिया गया है। वर्ष 2011, क्या बात करते बेचा, वर्ष 2011 में रिलायंस ग्रुप और रक्षा मंत्रालय के बीच या पांच गश्ती जहाजों को लेकर एक समझौता हुआ था। कब हुआ था? 2011 में। और रद्द कब कर दिया गया है? 11 अक्टूबर 2020 को। ठीक है दोस्तों, चलिए आज की क्वेश्चन यहीं तक है। और संडे को, ठीक है, संडे आज है और शाम को हम लोग एक धमाकेदार सेशन लेकर आ रहे हैं, जिसमें 1 जनवरी से, क्या बेटा, एक जनवरी से, एक जनवरी से 5 जनवरी तक, ठीक है, 1 जनवरी से 5 जनवरी 2019 तक करंट अफेयर जो कि आप लोगों का पिछला छूट गया है वो हमने कराने की जिम्मेदारी ली है। और 50 क्वेश्चन के साथ शाम को आपको क्लास मिल जाएगी, देखना ना भूलें, ठीक है। और दोस्तों सब्सक्राइब करिए चैनल को, लाइक करिए और, अ, शेयर जरूर कर देना यार भाई। और बता दें अगर सेशन अच्छा अच्छा लगा हो तो यार लाइक करिए, और 500 लाइक का आज टारगेट है, ठीक है। आप लोग देखते हैं 500 लाइक, लाइक करते हो या नहीं करते हो, ठीक है। तो चलिए आज की क्लास यहीं तक साथियों, तब तक के लिए टाटा बाय बाय। और सभी दोस्तों को गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग भाई, और, अ, सलाम, और क्या कहते हैं सत श्री अकाल। तो चलिए आज की क्लास यहीं तक है, तब तक के लिए tata bye bye, take care, मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए, जय हिंद, जय भारत।